दोस्तों इंटर के जो इस बार 23 में एक्जाम दे रहे हैं उनलोग के लिए एक टिप्स है जो यानिके इंग्लिश में अंग्रेजी में किस तरह से आप अच्छे से अच्छा मांक्स उठा सकते हैं जहां दोस्तों मैं आपके लिखाया हूं कुछ ऐसे टिप्स जिसको आप या जो आपको एक्जाम में बहुत ही जरूरी हो जाएंगे और उस तरह से आप अगर त्यारी करते हैं तो आपको काफी अच्छे मांक्स आने के चांस रहते हैं तो जीहां दोस्तों स्टार्ट करते हैं तो आज मैं आपको बता रहे हैं जैसे कि मैंने फिजिक्स केमेंस्री बा तो आज जो मैं आपको इंग्लिश का जो जो भी टिप्स दे रहे हैं वो है डॉक्टर सुभूत कुमार चाह ठीक है यह अब यहां देखते हैं कि नोने क्या क्या है देखिए सबसे पहले जो आपको इंग्लिश में त्यारी करनी है वह है यहां पर सबसे पहली पात हेड्लाइ ही होगा यानि को अब्जेक्टिव में 50% ग्रामर होने वाला है यह बात उन्होंने साफ सब कही है तो आप यहां पर देख रखते हैं अग्रीजी में अगर ग्रामर के त्यारी बेटर हो तो चाहत अच्छे अंक ला सकते हैं इंटर परिक्षा में अंग्रीजी विशार में क क्योंकि ग्रामर से 50% होगा ठीक है उसके बाद देखें अंग्रीजी में चैप्टर को पढ़ें और बीना देखें उत्तर लिखने का अभियास करें इससे भूलने के समय से अदूर हो जाएगी अगर आपको चीज़ पढ़ते हैं हाँ भूल जाते हैं इंग्लिश में ज्या इसमें लिकाव आए कि विशेश चैप्टर पर ज्यादा फोकस करना है और अंग्रीजी के हर चैप्टर को पढ़ना है ठीक है पढ़ने से क्या होता है दोस्तों कि अगर कोई कहानी वाली चीज बात होती है तो वह कहानी आपके जहन में आती है फिर आप उसको लिख सकते है अगर भाषा पर सोड़ी से भी पकड़ होगी तो आप अच्छी से लिख पाएंगे तो देखिए वियाकरन और निमंद में से दस से पंदरा अंग के सवाल रहते हैं निमंद में करें करें क्योंकि कई टॉपिक जो है करेंट अफेर से भी पूछे जाते हैं ट्रांसलेशन बनाने का अभियास हर दिन करना है ट्रांसलेशन जो है वो तो आता ही आता है तो ट्रांसलेशन आपको डेली बनाना है अब देखिए क्या-क्या बाते हैं वह बताने बात हो कि इसको ध्यान में रखर करके आपको अच्छे अंकपराफ्ट हो जाएंगे तेकि परिक्षाथ बहत suggestions को एक टिन सेोना है 2-3 गंट है एक निमन हर दिन लिखना है कितनी बड़ी अब यह शित को हर दिन एक भर पड़ने परिक्षा हॉल में कम्प्रिंहेंचेंछने के और देखने के बाद कंदेकम तीन इनकि यानिक लिखने के बाद प्रश्च चोंगने दिना आपको तीन घुज न करना क Chief कि आन्सर से एस के आइस हम से पूछे के प्रष्चन को अनुज स्याइन करना कुछर से और लुक्त कर दीजिए translation में वाक्यों को ध्यान से पढ़ें और उसका भाव समझ कर उत्तर दें spelling सही से लिखें क्योंकि गलत spelling पर अंग कटेंगे ये बड़ी बात कहा है कि गलत spelling रहेगा तो आपका अंग कटे जाएगा ये चीज़ आपको याद रखना है ऐसा मत सुचे है कि गलत कुछ भी लिखते हैं अब पाइटन क्या रहेगा पाइटन आप खुद पता है लेकिन फिर भी एक बार बता दो कि कुल अंग सौ के होंगे कुल 100 पुछ जाएंगे हुआ सब 50 उत्र देना है हर परकुष एक एक अंग कर रहेगा सेक्ष्ण बी में पत्र लेकानिया अप्लिकेशन पांच अंग कर रहेगा एक्स एक्सप्रेशन प्रोज जो है चारंग कर रहेगा एक एक्स क्षिशन पूरेटणी जो है चारंग का फिर प्रोज पूजी स्टूरिए पर अंग्लिश है देर करना तो यह सारी बात है मैंने आपको घाला दी movement Ivski अप क्याल लगalgत करके आप अच्छे बात दोस्तों कैसा लगा वीडियो आपको दूरूर बताएगा वीडियो पर नहीं है तो जरूर सब्सक्राइब कर लेज़ेगा और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर देज़ेगा रिखे ताकि दूसरों को फैदा पुचाएगा दूसरों तो आपका भी भला होगा चल यहीं मिलता है अगले वीडियो में तब तक लिए टेक काँ बाबाची